यह रहे हमारा पुराना टेबल हमने लाइंग्स बनानी अब बनाएंगे नए यह पुराने टेबल में कुछ मॉडिफिकेशन करके नए यह बना लेंगे इस इस आ ड्यू टेबल में एंट्रीज को कैसे डालना है तैटायल इसका भी प्रोसीजर है तब छोटा छोटा ही तयान जहां पे जहां पे कोई भी लाइन क्रोस नहीं कर caterpillar के दिविके नो लाइन क्रॉस ऌहां पे ठीटा सब्ट्राइक्ट कर दीजिए धेटा क्या है ,W해 यह पैसी दान accents ब्रह कर दीजिए और जहां पे वन लाईन क्रॉस जिस सब्टार्यन पे पर एक line cross कर रही है, उसमें कुछ नहीं करना हो, that remains unchange. और जिस element पर two lines cross कर रही है, मतलब ऐसी काटा बन रहा है, वहाँ पर theta को add करना है, और theta क्या है? theta है, lines को छोड़के, जो भी element बचे, उन में से सबसे चोटे element का हम theta ऐसान करते हैं, जैसे मैं आपको दिखाते हैं, अब यह lines को छोड़के यह बचा, यह बचे elements, जिन पर lines नहीं cross कर रही है, वह वाले elements, यह रहे और यह रहे, इन में से सबसे चोटे element का हम से, सबसे चोटे element बचे, यह 1, तो 1 हो गया theta है, theta is equals to 1, theta is equals to 1, आपने देखना है, जहाँ जहाँ lines नहीं cross कर रही है, वहाँ पर 1 को subtract हो जैसे यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कोई line नहीं cross कर रही है, यहाँ पर नहीं cross कर रही है, इस element पर, इन सब्रेट पी लायन नी क्रॉस करी डुबवाने में तो इन में से सबसे पहले वां सब रखक्र दक्या लिख दीजी आगके 291 एंद एर यूविल गेट 73 यूविल गट 27 यूविल गट 5 10 यूविल गेट जैसे यह 6 है, एक ही लाइन क्रॉस कर रही है, यह 0 है, एक ही लाइन क्रॉस कर रही है, यह रहा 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 है, य जीरो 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 और यहां पे आप 6 के corresponding देखिए 0, 4, 5 और यहां पे क्या जाएगा 2, 0, 0 और अब क्या करना है जहां जहां पे 2 lines cross कर रही है बहां पे खिट्टा को add करना है तो 2 lines is 14 पे cross करिए 2 lines यह देखिए red वाली और एक यह उपर वाली blue वाली और एक कहां cross करी इस 0 पे cross करी यहां पे आपको 1 add कर क्लिक देना है you will get 14 plus 1, 15 and 0 plus 1 hope you bought कि हमने किस तरीके से operations को perform दिया है I have explained it in every possible way अब आपको क्या करना है अब फिर से same count allocation दीजिए allocate कर दीजे पहला रोह देखिए पहला रोह में एक ही 0 है allocate कर दिया दूसरा रोह और इसके corresponding a column में सारी zeros को cut second row में देखिए एक ही 0 है इसको allocate कर दिया column में सारी 0 है को यह जिरो स्क्रोश कर दिया कोई भी 0 नहीं है 5th row में एक 0 है allocate this cross of the other zeros in this column and now come in the first column first column में एक ही 0 है जिस्ट allocated it and in the corresponding row cross of all the zeros so this is the new assignment यहां पहे भी आप देखोगे कि job j4 is still unassigned job 4 को हम अभी भी assign नहीं कर पाए है मतलब यह भी एक optimum assignment नहीं आई है तब क्या करेंगे जो काम उने step number 2 में किया था उसको repeat करेंगे वही काम repeat करना है कब तक repeat करना है जब तक सारे jobs assign नहीं जाती तब तक यह काम repeat करना है so let us proceed फिर सिर्क से हम काम काम क्या गन्न है जो job assign नहीं हुई उसके corresponding देखिए आपने टिक लगा दिये टिक लगाने के बाद क्या करना है unticked rows को corresponding lines बनाने है like this line बना दी unticked rows के corresponding एक line यह रही unticked rows के corresponding line बना दीजिए सही हमारी line ड्राउ करने का procedure complete हो गया अब इसके बाद हमने क्या करना है same procedure सबसे minimum element डूल दीए जहां पे line cross ने करी उस वह यह रहा पाना और one को subtract कर दीजिए उन element में से जिन मेंसे कोई भी line ने cross करी और जहां पे दो line cross करी है वहां पे add करती है और बागी के element रहेंगे unchanged let us do this 3-1, 2 एकी line cross करी है 0 पे center में same 2-1, 1, 9-1, 8 1-1, 0 looking at the next row 6 पे एकी line cross करी है तो remains unchanged 15 पे 2 lines cross करी है तो 1 बढ़ जाएगा 16 1 है ना 1 कोई 1 को add करते है 3 को subtract करते है next element यहां देखे यहां पर कितने line cross करी है एक तो यह change भी गहता 0 ही र여 Baz 4 पे एकी line cross करी है तो 4 ही रहीब यह रहीदा 5 पे एकी line cross करी है तो 5 ही रहीब nécessaire third row में देखिए इस 0 पे एकी line cross शरीन next element 1 1 पे 2 line cross करी है एक column वाल यह नहीं, तह यह बढ़ जाएगा लगा, अपकि सारे element पर एक ही लाइन पर ग्रॉस करिये, तह उज रहीए, next row में देखिये, 7 पर कोही लाइन नी ग्रॉस करिये, तह यह ध्रोन जाएगा 6, this will remain same, this will become 1, 4, 1, 5th row में 3 पे एकी लाइन क्रॉस करिए, so it will remain unchanged, 0 पे दो लाइन क्रॉस करिए, so it will become 1, next will remain unchanged, and this is the new table that you have got after the step number 2 of the Hungarian अब अब को क्या करना है, basically, allocation कीजिए, 1st row में देखिए, 0 दो 0 है, so it will be left, 2nd row में देखिए, 1 ही 0 है, assign कर दीजिए, 3rd row में 3 0 है, leave it, 4th row में 1 ही 0 है, assign कर दीजिए, और इस column में जो बागी की 0 है, आपको cross-off कर दीजिए, 5th row में 1 ही 0 है, assign it, and cross-off the rest of the 0s that are left in that particular column, 1st column में देखिए, 1st column में 1 ही 0 है, just assign it, and bucking, just cross-off, this is the another assignment you have bought, after applying the step number 2 of the Hungarian letter, लेकिन इस assignment में देखिए, अब job J1 assigned नहीं है, so this is also not the optimum allocation,